नमस्कार मित्रों, मैं डॉक्टर Durgesh Singh आप सभी का हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूँ। पहले तो आप सभी को बहुत ढेर सारी शुभकामनाएँ, बहुत ढेर सारा आशीर्वाद। एक लंबे समय से हम लोग एक वैकेंसी का इंतजार कर रहे थे और वो वैकेंसी थोड़ी देर से भले आई, लेकिन इतनी ज़्यादा सीटों के साथ आई है कि हम लोगों में पुनः एक ऊर्जा का संचार अपने आप में ही भर गया है। इस अवसर को गंवाइए मत, ये बड़ा ही महत्वपूर्ण अवसर है। इतनी ज़्यादा सीटें आयोग के द्वारा जल्दी नहीं आती हैं और बड़ा ही सम्मानजनक पद है, बहुत ही सम्मानजनक शहरों में आपको नौकरी करने का एक अवसर मिलता है। मैं आप सभी को यही सजेस्ट करूँगा कि पूरे मनोयोग के साथ, आप कहीं आप सेवा में हैं पहले से, आप सेवा में नहीं हैं, लेकिन मेरा आप सबको यही सुझाव होगा कि अब जो ये आपको अगले तीन चार महीने मिलने वाले हैं, इनको भली भांति इस्तेमाल कर लीजिए, पूरी एनर्जी के साथ लग जाइए, कंसिस्टेंट एफर्ट करिए। निश्चित तौर पे इतने महीनों के प्रयास के साथ अगर आप पहली बार भी पढ़ना शुरू कर रहे हैं और अगर आप हम लोगों के दिशा निर्देशों के अनुरूप चीजों को थोड़ा सा आगे की ओर लेकर चलेंगे तो विश्वास मानिए कि आपको सफलता जरूर मिलेगी। तो आज इसी श्रृंखला में मैं आपको भूगोल विषय से शुरुआत कर रहा हूं और आज मैं आपको उत्तरी अमेरिका महाद्वीप के विषय में एक जानकारी आपके परीक्षा के हिसाब से हम लोग शुरू करेंगे और आपको समझाने की कोशिश करेंगे why North America is North America. आप लोग चूंकि अब अधिकारी बनने जा रहे हैं और हम लोगों की जो समझ सुनिश्चित होनी चाहिए, हमारी समझ इस बात पे सुनिश्चित जरूर होनी चाहिए, कम से कम भौगोलिक समझ इतनी हमारे अंदर जरूर आ जाए कि जब कभी हम आर्टिकल पढ़ते हैं, जैसे वर्तमान समय में इसराइल और फिलिस्तीन को लेकर एक तमाम खबरें आ रही हैं, इससे पहले आपका रूस और यूक्रेन को लेकर तमाम चीजें आ रही थी। जब आपकी भूगोल की समझ ठीक ठाक हो जाएगी तो आपको ये समझ में आएगा कि निश्चित तौर पर जो झगड़ा है उस झगड़े के पीछे कहीं ना कहीं ज्योग्राफी इन्वॉल्व है, वहाँ के संसाधन इन्वॉल्व हैं और उन सारी चीज़ों के अनुरूप हर जो सत्ता है वो चाहती है कि हमारा उस पर कंट्रोल हो जाए। ज्योग्राफी बहुत कुछ हद तक ये चीज़ें सुनिश्चित करती है कि हमें किसी भी देश के संदर्भ में, उसके इतिहास के संदर्भ में या वर्तमान जो उसकी स्थिति हमें देखने को मिल रही है वो क्यों है, कैसी है और आगे आने वाला समय किस तरीके का होगा। अगर हम भौगोलिक समझ को ठीक ठाक रखते हैं, ऐतिहासिक समझ को ठीक ठाक रखते हैं, तो हमें बहुत आसानी से उस जगह की, चाहे वो कोई देश हो चाहे वो कोई महाद्वीप हो, वहाँ की आर्थिक व्यवस्था किस तरीके से होगी, राजनीतिक स्थिरता कितनी महत्वपूर्ण होगी और आ, किस तरीके का सामाजिक स्टैंडर्ड होगा, ये बहुत ही अच्छे तरीके से हम लोग उसको समझ पाएंगे। जहां तक उत्तरी अमेरिका महाद्वीप का संबंध है, इस महाद्वीप से आज की जो क्लास है, इस महाद्वीप के संदर्भ में हम आपको पहले कुछ चीजों से परिचित करा देते हैं कि कई, किस दिशा में हम लोग लेकर चलेंगे और आज हम लोग क्या-क्या सीखने वाले हैं। अगर सीखने के अनुक्रम में हम लोग अपनी चीजों को यहाँ पर लेकर चलें तो हमारा जो पहला प्रयास रहेगा कि बहुत ढेर सारे छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट हैं।
ठीक है। पहले इन कॉन्सेप्ट को अक्सर जब हम लोगों ने किता, किताबों में पढ़ना शुरू करते हैं तो वहां पर हमें दिक्कत आती है, कई तरह के टर्म हमें मिलते हैं और उन टर्म से हम लोग परिचित नहीं होते हैं या उतना क्रिस्टल क्लियर हमारा कॉन्सेप्ट नहीं होता है और वो हमको समस्या करता है। तो आपकी परीक्षा के हिसाब से सबसे पहले तो हम लोग एक उत्तरी अमेरिका महाद्वीप को देखने की कोशिश करेंगे कि इसमें किस तरीके से एक विभाजन की स्थिति हमें देखने को मिल रही है और इस महाद्वीप के संदर्भ में हम लोग चीजों को आगे की ओर लेकर चलेंगे। इसी में इसी से जुड़े हुए कुछ महत्वपूर्ण कॉन्सेप्ट हैं। वो कॉन्सेप्ट किसको कहते हैं हम लोग? लैटिन अमेरिका, ठीक है। दूसरे नंबर पे एक टर्म आता है जिसको हम लोग कहते हैं मिडिल अमेरिका, ठीक है। और एक शब्द हमें देखने को मिलता है एंग्लो अमेरिका या आंग्ल अमेरिका। और एक टर्म हमें और यहां पर देखने को मिलता है जिसको हम लोग कहते हैं सेंट्रल अमेरिका। तो बहुत ही साफ सुथरे ढंग से हम लोगों की यहाँ पर कोशिश रहेगी कि पहले इन चीजों को हम लोग सीखें, इस अंतर को देखें और इनके समझने के बाद जब हमारा ये कॉन्सेप्ट यहाँ पर क्लियर हो जाएगा पहले अनुक्रम में, आप इन चीजों को एक भली भांति समझ लेंगे। उसके बाद जो दूसरे नंबर पे एक महत्वपूर्ण चीज जिन पर हमारी समझ बहुत सुनिश्चित होनी चाहिए, क्योंकि किसी भी जगह का आर्थिक स्तर हो और किसी भी जगह का सामाजिक स्तर हो, कहीं ना कहीं प्रभावित होता है भौगोलिक विशेषताओं से या भू आकृतिक विशेषताओं के संदर्भ में ही। दूसरे स्टैंडर्ड में या दूसरे हाफ में हम लोग चीजों को यहाँ पर ये सीखने की कोशिश करेंगे कि हमें उत्तरी अमेरिका महाद्वीप के संदर्भ में वहां की भू आकृतिक विशेषताएं हमें किस तरह की दिखाई दे रही हैं। और इन भू आकृतिक विशेषताओं को सम, समझने के साथ ही जब आप पूरे उत्तरी अमेरिका महाद्वीप को देखेंगे तो आपको ये समझ में आएगा कि दो बड़े महत्वपूर्ण बैकबोन हैं। एक आपका वेस्टर्न कॉर्डिलेरा या पश्चिमी कॉर्डिलेरा, जहां पे अपलेशियन माउंटेन वाला क्षेत्र हमें देखने को, पश्चिमी कॉर्डिलेरा जहां पे हमें रॉकी माउंटेन वाला क्षेत्र हमें देखने को मिलता है, और पूर्व की तरफ अगर हम देखें तो अपलेशियन माउंटेन्स हमें देखने को मिलते हैं जो कि संसाधनों के मामले में बड़े ही संपन्न हैं। ग्रेट लेक्स क्षेत्र, कैनेडियन शील्ड क्या है, और बीच का जो प्लेन वाला इलाका है जहां पे मिसिसिपी और मिसी मिसौरी नदियां मिल रही हैं, उस अनुक्रम में हम लोग चीजों को यहाँ पर सीखेंगे और समझेंगे। तो हम लोग भू आकृतिक विशेषताओं को यहाँ पर देखेंगे। बाह्य सीमा के तौर पर कौन से महत्वपूर्ण महासागर, सागर, महासागर, सागर ये देखने को मिल रहे हैं। साथ ही साथ कौन सी खाड़ी हमें कहां पर मिल रही है, और खाड़ियों के बाद आपसे जो सवाल पूछे जाते हैं वो द्वीप से संबंधित पूछे जाते हैं। और जो अगला अनुक्रम जो बहुत महत्वपूर्ण है, जो हर परीक्षा में आपको एक ना एक सवाल यहाँ पर देखने को मिलेगा, वो हमारे जल संधियों से संबंधित होते हैं। तो इन सब चीजों के आधार पर हम अपनी क्लास को, आज का जो ये सेशन है, आज की जो क्लास है, इसमें हम लोग चीजों को आगे की ओर लेकर चलेंगे। तो पूरे मनोयोग से आप लोग एक आउटलाइन मैप लेकर बैठिए और जिस तरीके से हम आपको चीजों को प्लॉट करवा रहे हैं, जिस तरीके से हम आपको समझा रहे हैं, वहां पर आप समझने की कोशिश कीजिए और कहीं ना कहीं आपको ये बात बहुत अच्छे तरीके से समझ में आएगी। हम लोग क्लास खत्म होते होते तक इस लेवल पर जरूर पहुंच जाएंगे, जो आप में से पहली बार भी पढ़ रहे हैं लोग, कि हम उत्तरी अमेरिका महाद्वीप में खासकर जो दुनिया की leading economy United State of America, Canada, ये हमें जो देखने को मिल रही हैं, वहाँ की भू आकृतिक विशेषताओं के संदर्भ में और वहाँ के संसाधनों के संदर्भ में क्यों why North America is North America या वाई यूएसए इज यूएसए, ये हमारी जर्नी इस अनुक्रम में चल रही। जिस दिन आपकी अंडरस्टैंडिंग इस लेवल पर आ जाएगी, आपको लगेगा कि भूगोल पढ़ना सार्थक हो गया है। तो बिना समय गंवाए, बहुत लंबी भूमिका में समय वेस्ट करने का कोई मतलब नहीं है। आइए हम लोग उत्तरी अमेरिका महाद्वीप के बारे में चीजों को सीखते हैं, समझते हैं और देखते हैं कि ये हमारे लिए आगे की पढ़ाई में किस तरीके से महत्वपूर्ण हो सकता है। जहां तक समीक्षा अधिकारी और सहायक समीक्षा अधिकारी का विषय है, आपकी परीक्षा में जिस अप्रोच के साथ हम आपको चीजें बता रहे हैं उसी अप्रोच के साथ आपको यहाँ पर चीजें देखने को मिलेंगी। बात समझ में आ रही है? अगर आप उत्तरी अमेरिका महाद्वीप को देखिए तो इन चीज किस चीजों को यहाँ पर समझना है कि किस तरीके से कहाँ पर कौन सी कंडीशन हमें देखने को मिल रही है। उत्तरी अमेरिका महाद्वीप को अगर हम लोग यहाँ पर ध्यान से देखें, ठीक है, तो अगर आप इस जगह पर देखिए तो ये हमारा दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा महाद्वीप है, ठीक है। थर्ड नंबर पे ये महाद्वीप हमें देखने को मिलता है। और अगर ये तीसरे नंबर पे है तो भाई पहले और दूसरे पे कौन है? तो पहले नंबर पे जो एरिया में सबसे ज्यादा है वो हमारा एशिया महाद्वीप हो गया और दूसरे नंबर पे हमारा अफ्रीका महाद्वीप हो गया। चीजों को हम लोग सिलसिलेवार ढंग से सीखेंगे, टेंशन लेने की कोई बात नहीं है। अगर कभी-कभी यहाँ पर आप ध्यान से देखिए तो तीसरे नंबर पे है और लगभग लगभग विश्व में 16.3% एरिया जो है ये ए महाद्वीप एक्वायर करता है। तो कभी-कभी इस तरह के फैक्ट वाले सवाल भी बन जाते हैं, तो उन पर हमने आपकी यहाँ पर एक आपको एक आ, सूचना दे दी और इस सूचना के आधार पर आपसे अगर फैक्ट पे सवाल आते हैं तो आपसे वहां पर गलती नहीं होगी। अब इस महाद्वीप के संदर्भ में अगर हम लोग चीजों को ध्यान से देखिए, अगर हम लोग यहाँ पर ध्यान से देखें तो ये वाला जो पोर्शन हमें दिखाई दे रहा है, ये वाला जो पोर्शन है जिसको हम लोग यहाँ पर अलास्का के नाम पर जानते हैं, ठीक है, अलास्का, इस पर अगर हम लोग ध्यान से देखें तो हमारा यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका की ही संप्रभुता है और ये वाला जो क्षेत्र है इस पर अधिकार जो है ये यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका का ही है। अगर दूसरी कड़ी में हम लोग यहाँ पर महत्वपूर्ण तरीके से देखें तो ये आपका कनाडा है, ठीक है, ठीक। इसके बाद अगर यहाँ पर हम लोग और नीचे की ओर आए तो ये हमारा यूएसए है, यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका।
ठीक, और उसके और दक्षिण की तरफ चले आइए तो आपको यहाँ पर एक बड़ी ही महत्वपूर्ण कंट्री देखने को मिलती है। दुनिया में चांदी की का सबसे अधिक उत्पादन करने वाला देश आपको ये दिखाई दे रहा है और ये है आपका मैक्सिको। बात समझ में आ रही है? ठीक, और इसके बाद आपको बहुत छोटे छोटे से यहाँ पर कंट्रीज देखने को मिलती हैं, Guatemala, Belize, El Salvador, Honduras, Nicaragua, Costa Rica और पनामा। इनके संदर्भ में भी हम लोग यहाँ पर चीजों को देखेंगे और इन कंट्रीज को हम लोग क्या महत्वपूर्ण हिस्सा है वो हम लोग यहाँ पर देखेंगे। और अगर यहाँ पर देखिए तो बहुत ढेर सारे आपको छोटे बड़े कैरेबियन द्वीप समूह यहाँ पर देखने को मिलते हैं। क्यूबा, हैती है और जमैका है। आगे की ओर अगर हम लोग देखें तो बहामास, काइकोस आइलैंड, ये बड़ा ही महत्वपूर्ण सेक्शन है। इस पर हम लोग एक अलग सेपरेट वीडियो पर आएंगे और वहां पर हम लोग चीजों को डिस्कस करेंगे कि यहाँ पर, क्योंकि यहाँ से बहुत महत्वपूर्ण तरह के सवाल बनते हैं, कहाँ पे विंडवर्ड पास है, कहाँ पे मोना पास है, ग्रेटर एंटिलीज का हिस्सा कौन सा है, लेसर एंटिलीज का हिस्सा कौन सा है। ये अपने आप में बड़ा ही महत्वपूर्ण सेक्शन है जहां पर हमें जानकारी यहाँ पर होनी चाहिए। अब अगर यहाँ पर मोटी-मोटी चीजों के आधार पर हम लोग चीजों को लें तो कुछ विभाजन के आधार पर कुछ चीजें महत्वपूर्ण हैं जिनको यहाँ पे समझना चाहिए। अगर यहाँ पे विभाजन के आधार पर देखें हम लोग तो कनाडा और यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका के बीच में एक बाउंड्री निश्चित करने का काम जो आपकी उनचास डिग्री उत्तरी अक्षांश रेखा है, ये इसके बीच में एक सीमा का निर्धारण यहाँ पर कर रही है। तो ये अगर उनचास डिग्री उत्तरी अक्षांश रेखा के संदर्भ में हम लोग बात करें तो ये आपकी कनाडा और यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका के बीच में एक बाउंड्री का यहाँ पे काम करती है। वहीं पे अगर एक नदी यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखिए, एक बड़ी ही महत्वपूर्ण नदी है जिसको हम लोग रियो ग्रांडे रिवर के नाम से जानते हैं। ये जो रियो ग्रांडे रिवर है यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका और मैक्सिको के बीच में एक आपकी नेचुरल बाउंड्री की तरह काम करती है। तो इस रियो ग्रांडे नदी को भी आप यहाँ पर ध्यान रखिएगा, ये कभी-कभी यहाँ से भी आपके सवाल पूछ लिए जाते हैं। बात समझ में आ रही है? और एक प्रश्न आपका यहाँ पर और बनता है जो बड़ा ही इंपॉर्टेंट है। अगर हम लोग 100 डिग्री पश्चिमी देशांतर रेखा को अगर हम ध्यान से देखें तो वो लगभग इस पूरे महाद्वीप को लगभग बीच से विभाजित कर रही है और लगभग बीच से विभाजित करने का एक अनुक्रम जो यहाँ पर सुनिश्चित किया जाता है, इसके इधर अगर आप 100 डिग्री पश्चिमी देशांतर रेखा के पूर्व की तरफ जाएंगे तो यहाँ पर जो आपकी आर्थिक गतिविधियां हैं, इन आर्थिक गतिविधियों का विकास आपको अधिक देखने को मिलेगा तुलनात्मक रूप से जो इस 100 डिग्री पश्चिमी देशांतर रेखा के पश्चिम का हिस्सा है। बात समझ में आ रही है? तो इस कुछ कुछ इस तरीके का विभाजन आपको Canada, United State of America, Mexico और यहाँ पे बहुत ढेर सारी छोटी छोटी countries Guatemala, Belize, El Salvador, होंडुरास, निकारागुआ, कोस्टा रिका और पनामा। एक विधिवत अनुक्रम में इनको अभी हम लोग यहाँ पर समझेंगे, लेकिन अगर चीजों को आप ध्यान से देखिए तो इस तरीके का कुछ विभाजन आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। और अगर आप महत्वपूर्ण तरीके से देखिए तो हर देश की अगर दो महासागरों से सीमाएं यहाँ पर क्या हो रही हैं, वो यहाँ पर साझा कर रहा है। और वो बड़ा ही महत्वपूर्ण इनको एक सिस्टम प्रोवाइड करता है कि आप इधर भी निकल सकते हैं और आप इस ओर भी निकल सकते हैं। बात समझ में आ रही है? अब आइए यहीं पर हम लोग थोड़ा सा कॉन्सेप्ट बिल्ड करने की कोशिश करते हैं, तो बहुत आसानी से हमें यहाँ पर चीजें क्या है देखने को मिल जाएंगी। बात समझ में आ रही है? अगर यहाँ पर आप ध्यान से देखिए, ठीक है, तो इस जगह पे इधर की ओर, इधर अगर हम लोग पश्चिम की तरफ इसके यहाँ पर ध्यान से देखें तो ये वाला जो हिस्सा है यहाँ पर आपको प्रशांत महासागर देखने को मिलेगा। ये आपका क्या है, इधर आपका प्रशांत महासागर है। और अगर हम लोग इसके पूर्व की ओर यहाँ पर ध्यान से देखें तो इस जगह पर हमें अटलांटिक ओशन देखने को मिलता है। इधर की ओर अगर हम लोग आ जाएं तो यहाँ पर हमारा अटलांटिक महासागर है। बात क्लियर हो गई। अब यहाँ पर चीजों को थोड़ा समझिए, ठीक ढंग से समझने की कोशिश करेंगे तो दिक्कत नहीं आएगी। अब अगर यहाँ पर ध्यान से अगर आप देखते हुए चलिए, ठीक, तो कनाडा की स्थिति आप देख रहे हैं, यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका की स्थिति देख रहे हैं, मेक्सिको की स्थिति देख रहे हैं। और अगर आप दक्षिण की तो ओर यहाँ पर चले आएंगे तो सबसे पहले इस जगह पर आपको एक देश दिखाई दे रहा होगा जिसका नाम है ग्वाटेमाला। बात समझ में आ रही है? ग्वाटेमाला के बाद अगर आप यहां पर ध्यान से देखिए तो ये जो स्थिति है ये है आपका बेलीज। साथ साथ में अगर आप लोग प्लॉट करते हुए चलेंगे तो दिक्कत आपको बिल्कुल भी नहीं आएगी। बेलीज के बाद अगर आप लोग देखिए तो यहां पर आपको एल सेल्वाडोर, ठीक है, और एल सेल्वाडोर के बाद अगर आप यहां पर ध्यान से देखिए जो अगला महत्वपूर्ण देश आपको यहां पर दिखाई दे रहा है, एल सेल्वाडोर के बाद अगर आप देखेंगे तो ये है आपका होंडुरास। होंडुरास, होंडुरास के बाद निकारागुआ, कोस्टा रिका और पनामा, ठीक है। होंडुरास के बाद अगर हम लोग चीजों को यहाँ पर ध्यान से देखें तो ये है आपका निकारागुआ। निकारागुआ के बाद अगर आप और दूसरा जो महत्वपूर्ण देश आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है ये है कोस्टा रिका। और कोस्टा रिका के बाद अगर हम लोग यहाँ पर और दक्षिण की तरफ चले आए तो ये वाला जो हिस्सा है ये आपको जो देश दिखाई दे रहा है वो है पनामा।
बात समझ में आ रही है? ठीक। और उसके बाद आपको यहाँ पर बहुत ढेर सारे कैरेबियन द्वीप समूह दिखाई दे रहे हैं, जिसमें क्यूबा, हैती इत्यादि इत्यादि आपके बहुत महत्वपूर्ण हैं। अगर इन चीजों को आप ध्यान से यहाँ पर देखिए तो जो समझने वाली बात है, जहां से आपके महत्वपूर्ण सवाल आपके बनते हैं परीक्षा में, और वो बड़ा ही इंपॉर्टेंट है। अगर मैं आपसे ये कहूं कि कनाडा की जो तटरेखा है वो प्रशांत महासागर से भी छू रही है और अटलांटिक ओशन से भी छू रही है, तो आपका जवाब हाँ की ओर होगा। यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका को हम लोग देखें तो ये भी एक ऐसा देश है जिसकी एक तटरेखा प्रशांत महासागर की तरफ भी है और आपके अटलांटिक ओशन की तरफ भी है। सेम टू सेम यही मैक्सिको में देखने को आपको मिलेगा। और आपके यहाँ पर देखिए तो सात देश आपको देखने को मिल रहे हैं। अगर हम लोग Guatemala, Belize, Honduras, El Salvador, Nicaragua, Costa Rica और पनामा। ग्वाटेमाला पहला, बेलिज दूसरा, होंडुरास तीसरा, एल सल्वाडोर चौथा, निकारागुआ पांचवा, कोस्टा रिका छठा और आपका जो पनामा है वो आपको सातवां यहाँ पर बहुत महत्वपूर्ण देश देखने को मिल रहे हैं। इनमें जो समझने वाली बात है, इनमें से पांच देश आपके इस तरह के हैं, ठीक है, जिनकी सीमाएं दोनों ही महासागरों से हैं, दोनों ही महासागरों से तटरेखा इनकी शेयर कर रहे हैं, ठीक। लेकिन अगर हम लोग यहाँ पर बेलिज को देखें, यहाँ पर ध्यान से आपको रखना है कि अगर हम लोग बेलिज को देखें तो इसकी तटरेखा केवल अटलांटिक महासागर से छू रही है, बात समझ में आ रही है। और वहीं पर अगर हम लोग एल सल्वाडोर को ले लें तो एल सल्वाडोर की जो सीमा है वो केवल प्रशांत महासागर से छू रही है। बाकी जितने भी आपके देश यहाँ पर हैं, जितने भी देश हैं वो प्रशांत महासागर और प्रशांत महासागर और अटलांटिक महासागर दोनों ही महासागरों से सीमा को साझा कर रहे हैं। बात समझ में आ रही है। तो एक बार यहाँ पर अगर हम लोग ध्यान से देखें तो उत्तरी अमेरिका महाद्वीप के संदर्भ में अगर आप चीजों को ठीक से देखिए तो आपको Canada, United State of America, Mexico, Mexico के बाद आपका Guatemala, Belize, Honduras, El Salvador, Nicaragua, Costa Rica और पनामा, इन स्थितियों में लगभग अगर हम बेलिज और एल सल्वाडोर को छोड़ दें तो बाकी जितने भी देश आपको महत्वपूर्ण तरीके से यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं उनकी जो सीमाएं हैं वो दोनों ही बड़े महासागरों से आपकी यहाँ पर टच कर रही हैं, जिनके विषय में आपको ये प्रश्न यहाँ पर बन सकता है, इसलिए इस पर हाईलाइट करना बहुत ही जरूरी है और उम्मीद है कि आप लोग इस पे चीजों को कर पा रहे होंगे। अब देखिए, अब चूंकि आपको ये क्लियर हो गया कि हाँ कहाँ पर अलास्का मिलेगा, कहाँ कनाडा है, कहाँ यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका है, मैक्सिको है, और उसके बाद जो है जितने भी देश आपको यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं, अब हम लोग यहाँ पर कॉन्सेप्ट को बिल्ड कर लेते हैं। और कॉन्सेप्ट को बिल्ड करने के संदर्भ में सबसे पहले हम आपको बताते हैं कि किसको कहते हैं हम लोग सेंट्रल अमेरिका।
पहला जो महत्वपूर्ण कॉन्सेप्ट है जिसमें हम लोग यहाँ पर चीजों को सीखेंगे कि सेंट्रल अमेरिका हम किसे कहेंगे, तो जब आपसे सेंट्रल अमेरिका टर्म आ रहा है तो इस सेंट्रल अमेरिका टर्म में आप ग्वाटेमाला से लेकर और पनामा तक, ठीक है, आपका ग्वाटेमाला, बेलिज, बेलिज के बाद होंडुरास, एल सल्वाडोर, एल सल्वाडोर के बाद अगर हम देखें तो निकारागुआ, कोस्टा रिका और पनामा, ये जो सात देश आपको महत्वपूर्ण तरीके से देखने को मिल रहे हैं, इन सात देशों को हम लोग कहते हैं कि ये हमारे सेंट्रल अमेरिकी देश हैं। बात समझ में आई? अगर इन सात देशों के संदर्भ में आपसे सवाल पूछा जाता है तो ये आपके सेंट्रल अमेरिकी देश हैं। फिर आप कहेंगे सर मिडिल अमेरिका हम किसे कहेंगे? जब यहाँ पर आपसे दूसरे अनुक्रम में अगर इसी में टर्म लग गया मिडिल अमेरिका, तो मिडिल अमेरिका में हम लोग शामिल कर लेते हैं, ये आपका यहाँ पर अगर देखिए तो यहाँ पर मैक्सिको प्लस आपके जितने भी सेंट्रल अमेरिकी कंट्रीज हैं, सेंट्रल अमेरिकी देश हैं, और कैरेबियन सागर में जितने भी आपको छोटे बड़े द्वीप समूह मिलाई दिखाई दे रहे हैं, तो आपके कैरेबियन सी के, कैरेबियन सागर के जितने भी छोटे, कैरेबियन सागर के जितने भी छोटे बड़े द्वीप आपको यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं, इनको सम्मिलित तौर पर हम लोग क्या कहेंगे, ये आपका मिडिल अमेरिका हो गया। बात समझ में आ रही है? अब जैसे यहाँ पर जो पहले आपने सेंट्रल अमेरिका को सीख लिया, सेंट्रल अमेरिका में हमने आपको क्या बताया, ग्वाटेमाला, बेलीज, एल सल्वाडोर, आपका होंडुरास, निकारागुआ, कोस्टा रिका और आपका यहाँ पर पनामा। अगर इन स्थितियों को अगर आप यहाँ पर ध्यान से देख रहे हैं तो आपका जो पहला विभाजन है, अगर इन चीजों को अगर आप ध्यान से देखिए तो यही आपकी सेंट्रल अमेरिकन कंट्रीज हैं। लेकिन अगर मैं आपसे ये कहूँ कि भाई हम लोग किसको मिडिल अमेरिका कहेंगे, तो मिडिल अमेरिका में पहले हम लोग इसको शामिल करते हैं, ठीक है, मैक्सिको। दूसरे नंबर पे आपको जो कैरेबियन द्वीप समूह में छोटे बड़े द्वीप समूह आपको देखने को मिल रहे हैं, ये आपका मिडिल अमेरिका हो गया। और जो तीसरे नंबर पे यहाँ पे जो आपकी सेंट्रल अमेरिकन कंट्रीज हैं, जब मिडिल अमेरिका शब्द आएगा तो मिडिल अमेरिका का मतलब मैक्सिको, सेंट्रल कैरेबियन द्वीप समूह में जितने भी छोटे बड़े द्वीप समूह मिल रहे हैं, और आपका सेंट्रल अमेरिका, ये सम्मिलित रूप से आपका मिडिल अमेरिका कहलाता है। बात समझ में आ रही है? अगर आपसे पूछा जाए कि आंग्ल अमेरिका का संबंध किससे है, तो हमने आपको बताया था कि ये आपका कनाडा है, और इसके दक्षिण की तरफ जब हम लोग यहाँ पर महत्वपूर्ण तरीके से चलेंगे तो ये हमारा क्या था, ये हमारा यूएसए था। तो जब कनाडा और यूएसए, मतलब कनाडा और यूएसए को सम्मिलित रूप से इसको हम लोग आंग्ल अमेरिका या एंग्लो अमेरिका के नाम से जानते हैं। तो अगर कहीं पर एंग्लो अमेरिका टर्म आ रहा है तो आप ये समझिए कि वो कनाडा और यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका को सम्मिलित तौर पर हम लोग किसके नाम से जानते हैं, आंग्ल अमेरिका के नाम से जानते हैं। बात क्लियर हो गई।
यहीं पर एक और महत्वपूर्ण टर्म आपको देखने को मिलता है जिसमें शब्द जुड़ा हुआ है लैटिन। अगर देखिए मेनली ये जो कनाडा और यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका है, ठीक है, ये आपका डेराइव मतलब मेनली ये डेराइव्ड है आपके ब्रिटिश रूट से, ठीक है, ब्रिटिश पॉलिटिकल ओरिजिन से ये डेराइव्ड है। तो ये वाला जो एरिया है वो आपका कनाडा और यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका, इसको हम लोग आंग्ल अमेरिका के नाम से जानेंगे। वहीं पर चाहे अगर मैक्सिको, सेंट्रल अमेरिकी देश और आपका जो कैरेबियन द्वीप समूह वाले देश हैं, ये आपके प्राइमरली डेराइव्ड हैं आपके स्पेनिश और पुर्तगीज रूट्स आपको यहाँ पर देखने को मिलता है। इसी कड़ी में यहाँ पर एक जो टर्म आता है कि हम लोग किसको कह देंगे लैटिन अमेरिका, वो आपको यहाँ पर ध्यान में रखना है। अगर यहीं पर शब्द आपसे पूछा जाए कॉन्सेप्ट के तौर पर कि हम लोग लैटिन अमेरिका किसे कहते हैं, तो यहाँ पर ध्यान रखिए कि जब शब्द आ जाए लैटिन अमेरिका, ठीक है, तो लैटिन अमेरिका में south of the USA, USA के दक्षिण में मैक्सिको, ठीक है, मैक्सिको से लेकर पूरा साउथ अमेरिका तक, इसका मतलब मैक्सिको से शुरू करिए आप दक्षिण में, अगर यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका के दक्षिण में मैक्सिको को अगर हम ले लें, कैरेबियन आइलैंड या कैरेबियन द्वीप समूह के देशों को अगर हम लोग ले लें, ठीक है, और अगर यहाँ पर अगर हम लोग सेंट्रल अमेरिका अमेरिकी देशों को शामिल कर लें और दक्षिणी अमेरिका को शामिल कर लें, तो यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका के दक्षिण में मैक्सिको, कैरेबियन आइलैंड्स, सेंट्रल अमेरिकी देश और साउथ अमेरिका, ये जो आपका सीक्वेंस है, ये जो आपकी चीजें यहाँ पर दिखाई दे रही हैं, इनको सम्मिलित तौर पर हम लोग लैटिन अमेरिका कहते हैं। तो अगर अब कहीं पर भी आप लोगों से कोई भी कॉन्सेप्चुअली ये बात पूछे कि भाई जरा हमको ये बात समझा दो, हमारा कॉन्सेप्ट नहीं क्लियर हो पा रहा है कि हम लोग किसे कहेंगे लैटिन अमेरिका, किसे कहेंगे मिडिल अमेरिका, किसे कहेंगे सेंट्रल अमेरिका, और तो वहां पर आप स्पष्ट चीजों को समझा दीजिए कि भाई देखिए, अगर मैक्सिको के दक्षिण की तरफ जो आपको यहाँ पे ग्वाटेमाला से लेकर पनामा तक ये जो सात महत्वपूर्ण देश हमें देखने को मिल रहे हैं, इनको हम लोग सेंट्रल अमेरिकी देश कहते हैं। जब मिडिल अमेरिकी देशों के संदर्भ में बातचीत की जाएगी तो मैक्सिको, कैरेबियन द्वीप समूह में जितने छोटे बड़े द्वीप समूह जितने भी आपको देखने को मिल रहे हैं, और इन सेंट्रल अमेरिकी देशों को सम्मिलित तौर पर हम लोग मिडिल अमेरिकी देश कहते हैं। और अगर लैटिन अमेरिका शब्द आ जाए तो यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका के दक्षिण की तरफ अगर आप ध्यान से देखिए तो यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका के दक्षिण में जो आपको हिस्सा यहाँ पर देखने को मिल रहा है, मैक्सिको, आपका कैरेबियन द्वीप समूह, यहाँ पर सेंट्रल अमेरिकी देश और उसके दक्षिण में साउथ अमेरिका को भी इसमें शामिल कर लिया जाए तो सम्मिलित रूप से इनको हम लोग लैटिन अमेरिका कहते हैं। आंग्ल अमेरिका के संदर्भ में आपका कॉन्सेप्ट यहाँ पर क्लियर हो जाना चाहिए कि ये जो स्थिति हमें यहाँ पर देखने को मिल रही, कनाडा और यूएसए को सम्मिलित तौर पर हम लोग यहाँ पर आंग्ल अमेरिका कहते हैं। क्लियर हो गया। तो पहला जो ये विजन है मेरे ख्याल से पहले आपका यहाँ पे पहले लेवल पे जो पहला पायदान था, जो हमने आपसे प्रॉमिस किया कि आपका कॉन्सेप्ट यहाँ पर क्लियर हो जाएगा, वो आपका निश्चित तौर पर यहाँ पर क्लियर हो गया होगा। अब यहाँ पर जो अगली समझने वाली बात है, जहाँ से भी आपके महत्वपूर्ण तरीके से सवाल आपकी परीक्षा में जरूर से जरूर बनते हैं, अगर इनको हम लोग यहाँ पर चीजों को लेकर चलें तो हमारी आउटर बाउंड्री पर आपका यहाँ पे कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए, जिससे कि आप चीजों को देख समझ पाएं और फिर चीजें आपकी क्लियर हो जाएंगी। तो इसलिए सबसे पहले है कि हम लोग आइडेंटिफाई कर लेते हैं कि कौन-कौन से बड़े महासागर आपको यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। तो अगर उत्तरी अमेरिका महाद्वीप के इस बाईं ओर या पश्चिम की तरफ हम लोग यहाँ पर देखें तो यहाँ पर आपको क्या देखने को मिलेगा, इस जगह पर आपका प्रशांत महासागर है। बात समझ में आ रही है। अगर इधर की ओर हम लोग यहाँ पर देखें तो ये आपका क्या है, अटलांटिक महासागर है, अटलांटिक महासागर। ठीक। अगर हम लोग एक अनुक्रम के आधार पर दक्षिण की तरफ से अगर हम लोग यहाँ पर शुरू करें तो इस जगह पर अगर आप ध्यान से देखिए तो आपको कैरेबियन सागर दिखाई दे रहा होगा, जिसको हम लोग किस नाम से जानते हैं, यहाँ पर ये है आपका कैरेबियन सागर। बात क्लियर हो गई। कैरेबियन सागर से थोड़ा सा अगर आप उत्तर की तरफ आप बढ़िए तो यहाँ पर आपको एक बड़ा ही महत्वपूर्ण स्थिति दिखाई दे रही होगी, जिसे हम लोग कहते हैं कैंपे की खाड़ी, गल्फ ऑफ कैंपे, कैंपे की खाड़ी। बात समझ में आ रही है। इस जगह पर अगर आप ध्यान से देखिए तो ये है आपका गल्फ ऑफ मैक्सिको, या इसी को हम लोग सरल भाषा में अगर आप लिखना चाहें तो आप लिख सकते हैं कि इसको हम लोग क्या कहते हैं, मैक्सिको की खाड़ी। बात समझ में आ रही है। इससे आप नॉर्थ की तरफ अगर यहाँ पर बढ़ेंगे तो यहीं पर आपको सारगैसो सी दिखाई दे रहा होगा। बड़ा ही महत्वपूर्ण तरीके से अगर आप ध्यान से देखिए तो यहीं पर आपको सारगैसो सागर दिखाई दे रहा होगा। ये जो एरिया है इस जगह पर आपको एक सारगैसो सी दिखाई दे रहा होगा। थोड़ा सा इससे नॉर्थ की तरफ अगर आप बढ़ेंगे तो मैरीलैंड के पास इस जगह पर बहुत ही महत्वपूर्ण आपको चेसापीक की खाड़ी दिखाई दे रही होगी, जिसका नाम यहाँ पे क्या है, चेसापीक की खाड़ी। बात समझ में आ रही है। और उत्तर की तरफ जब हम लोग यहाँ पर बढ़ेंगे तो यहाँ पर आपको जहां पर सब सर्वाधिक ऊंचाई के ज्वार भाटा आपके अनुभव किए जाते हैं, ये है आपकी फंडी की खाड़ी। बात समझ में आ रही है। ठीक, इससे थोड़ा सा हम लोग और नॉर्थ की तरफ अगर यहाँ पर ध्यान से बढ़ें तो इस जगह पर अगर आप ध्यान से देखिए तो ये है आपकी सेंट लॉरेंस की खाड़ी।
इस जगह पर आपको बहुत ही महत्वपूर्ण तरीके से एक सेंट लॉरेंस की खाड़ी देखने को मिलती है। और अगर आप यहाँ पर ध्यान से देखिए तो यहाँ पर आपको एक लैब्राडोर सागर दिखाई दे रहा होगा, लैब्राडोर सागर। बात समझ में आ रही है? क्लियर हो गई बात? ठीक। अगर यहाँ पर हम लोग ध्यान से देखें तो ये आपको एक बहुत ही महत्वपूर्ण यहाँ पर एक खाड़ी दिखाई दे रही होगी जिसका नाम है उंगुआ बे या उंगुआ की खाड़ी। ठीक, ये जो आपको एक बड़ा सा खाड़ी नुमा आकृति यहाँ पर दिखाई दे रही है, ये है आपकी हडसन की खाड़ी। बात समझ में आई? और इसी के दक्षिण की तरफ आप यहाँ पर ये वाली जो हिस्सा दिखाई दे रहा है, ये है आपकी जेम्स बे, जिसको हम लोग जेम्स की खाड़ी के नाम से या जेम्स खाड़ी के नाम से भी यहाँ पर जानते हैं। बात समझ में आ रही है? तो अगर इतनी चीजों को आप लोगों ने यहाँ पर मार्क कर लिया है, ठीक है, और इनको अगर आपने मार्क कर लिया है तो इसके आगे की ओर जब हम लोग यहाँ पर बढ़ें, जब आप लैब्राडोर सागर से आगे की ओर बढ़ेंगे तो यहाँ पर आपको बहुत ढेर सारे द्वीप समूह दिखाई दे रहे होंगे। और इसमें सबसे नंबर एक पर अगर आप देखिए तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा ग्रीनलैंड। ठीक, अगर आप इस जगह पर ध्यान से देखिए तो ये जो द्वीप समूह है इसका नाम है बैफिन द्वीप। बात समझ में आ रही है? ठीक, यहां पर अगर आप ध्यान से देखिए तो ये है एलिस मरे, ठीक है, क्वीन एलिजाबेथ। आपको मैं यहाँ पे क्वीन एलिजाबेथ, क्वीन एलिजाबेथ, बात समझ में आ रही है आपको? इस जगह पर क्वीन एलिजाबेथ आइलैंड्स दिखाई दे रहे होंगे। और उसके बाद यहाँ पर देखिए तो Victoria Island, Bank Island, Devon Island, इस तरीके से बहुत ही महत्वपूर्ण आइलैंड की सीरीज आपको यहाँ पर देखने को मिलती है। बात समझ में आ रही है? अगर इसके बाद हम लोग यहाँ पर ध्यान से ध्यान से देखें तो इसके उत्तर में आपका आर्कटिक सी है और यहाँ पर अगर आप देख रहे हो तो ये है आपका ब्यूफोर्ट सी, ब्यूफोर्ट सागर। ठीक है। और इसी जगह पर अगर आप यहाँ पर ध्यान देखिए तो यहाँ पर मैकेंजी बे आपको देखने को मिल रहा होगा, जिसको हम लोग मैकेंजी की खाड़ी के नाम से भी यहाँ पर जानते हैं। अगर आप ब्यूफोर्ट सागर से इधर की ओर आ जाइए तो ये है आपका बेरिंग सागर। इसको हम लोग किस नाम से जानते हैं? इसको हम लोग कहते हैं बेरिंग सागर। ठीक है। और इसी में एक बहुत ही महत्वपूर्ण यहाँ पर एक छोटी सी खाड़ी है जिसको आपको यहाँ पर ध्यान में रखना है, ठीक है, जिसको हम लोग कहते हैं ब्रिस्टल बे।
ब्रिस्टल खाड़ी, ठीक। और अगर आप दक्ष-, इससे दक्षिण की ओर चलते चले आएंगे तो आपको यहाँ पर एक बहुत ही महत्वपूर्ण आइलैंड दिखाई देगा, जिसको यहाँ पर हम लोग अलेक्जेंडर आर्कीपिलेगो के नाम से जान रहे हैं, ठीक है। ये है आपका अलेक्जेंडर आर्कीपिलेगो, इसको मैं इंग्लिश में ही लिख दे रहा हूँ। और इसके साउथ की तरफ अगर आप देखेंगे तो यहीं पर आपको क्वीन चार्लोटे दिखाई दे रहा होगा। बात समझ में आ रही है, ठीक। और ये है आपका वैंकूवर आइलैंड, ये जो आपको द्वीप समूह यहाँ पर दिखाई दे रहा है ये है वैंकूवर द्वीप। बात क्लियर हो गई। अगर यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका के पश्चिमी तट से होते हुए आप आगे की ओर बढ़ेंगे तो ये है आपका गल्फ ऑफ कैलिफोर्निया, या जिसको हम लोग कहते हैं कैलिफोर्निया की खाड़ी, कैलिफोर्निया की खाड़ी। बात क्लियर है। ये जो आपकी स्थिति आपको यहाँ पर देखने को मिल रही है इसको हम लोग कहते हैं कैलिफोर्निया की खाड़ी। अब अगर आउटर बाउंड्री के संदर्भ में अगर हम लोग चीजों को आपने देखा और समझा तो यहीं पर एक बड़ा ही महत्वपूर्ण सेक्शन होता है जो जहां से आपके, अगर आपकी सारी वाटर, अ, बॉडीज क्लियर हैं, सारी बाउंड्रीज आपने क्लियर कर रखी हैं, तो जल संधियों को तैयार करने में बिल्कुल भी आपको टाइम यहाँ पर नहीं लगेगा। अगर इसी कड़ी में हम लोग यहाँ पर ध्यान से देखें, क्योंकि अगर एक बार आपकी आउटर बाउंड्री क्लियर हो गई तो निश्चित तौर पर आप ये मान के चलिए कि आपको बहुत आसानी से जितनी भी आपकी जल संधियां हैं वो जल संधियां आपको तैयार हो जाएंगी। बात समझ में आ रही है। इसी कड़ी में अगर आप यहाँ पर छोटे-छोटे कुछ द्वीप समूह हैं जिनको देख लीजिए, जैसे अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो एक छोटा सा आइलैंड आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा। इस आइलैंड को हम लोग कहते हैं कोडियाक आइलैंड, ठीक है, कोडियाक आइलैंड। बात समझ में आ रही है। अगर हम लोग, अ, अ, इसमें बेरिंग सागर में अगर आप ध्यान से देखिए तो ये है आपका सेंट लॉरेंस द्वीप। बात समझ में आ रही है। और ये वाला जो हिस्सा है इसको हम लोग कहते हैं नूनाविक आइलैंड, ये आपका कहलाता है नूनाविक। बात समझ में आ रही है। अगर इन सारी चीजों पर, इतनी चीजों पर आपकी एक बार कमांड हो गई, अगर आपने सारी चीजों की स्थितियों को ध्यान से यहाँ पर समझ लिया, तो निश्चित तौर पर अब जो इंफॉर्मेशन हम यहाँ पर ऐड करने जा रहे हैं जल संधियों की, उन इंफॉर्मेशन से आपको किसी भी तरीके से कोई भी दिक्कत आपकी यहाँ पर आपको नहीं होगी। बात समझ में आ रही है। यहाँ पर अगर आप देखिए तो जो हडसन की खाड़ी है इसमें भी बहुत महत्वपूर्ण तरीके से आपको पांच द्वीप समूह देखने को मिलते हैं और परीक्षाओं में इन पर सवाल बहुत ही महत्वपूर्ण तरीके से बनते हैं। यहाँ पर अगर इस वाले सेक्शन को अगर आपको मैं बाहर की तौर यहाँ पर लेता चला हूं, तो जहां मैंने स्टार किया हुआ है, अगर उस स्टार वाले हिस्से को ध्यान से देखिए तो सबसे पहले नंबर पे सबसे उत्तर की तरफ, क्योंकि आपसे परीक्षा में नॉर्थ टू साउथ ये सीक्वेंस पूछा जाता है तो ध्यान में रखिएगा। और उस नॉर्थ टू साउथ सीक्वेंस में अगर आप ध्यान से देखिए तो ये वाला जो है वो है आपका साउथ हैम्पटन, ठीक है। उसके बाद कोट्स, कोस्ट, कोस्ट मतलब कोस्ट के बाद मैंसल, मैंसल के बाद ओटावा, ओटावा के बाद बेल्चर। ये बड़ा ही महत्वपूर्ण सवाल है जहां पे आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो साउथ हैम्पटन, साउथ हैम्पटन के बाद आपको कोट्स मिल रहा है, कोट्स के बाद अगर आप यहाँ पर ध्यान से देखिए तो मैंसल, और इसके बाद आपका ओटावा, और ओटावा के बाद अगर आप यहाँ पर देखिए तो आपको बेल्चर। तो साउथ हैम्पटन, कोट्स, मैंसल, ओटावा और बेल्चर, ये बड़े ही महत्वपूर्ण आपको आइलैंड्स के सीक्वेंस हैं जो आपके हडसन की खाड़ी में यहाँ पर देखने को मिलते हैं, और हमेशा इनका उत्तर से दक्षिण अनुक्रम आपसे परीक्षा में पूछा ही जाता है। तो आपको ध्यान में रखना है कि अगर हम लोग यहाँ पे देखेंगे तो साउथ हैम्पटन, साउथ हैम्पटन के बाद कोट्स आइलैंड, कोट्स आइलैंड के बाद आपका मैंसल और ये ओटावा और बेल्चर। अगर आप नॉर्थ टू साउथ सीक्वेंस में अगर आप ध्यान से चलिए तो इस आइलैंड पर भी आपके बहुत ही महत्वपूर्ण तरीके के सवाल बनते हैं, जहां से आपको चीजों को यहाँ पर ध्यान में रखना है और प्रश्न वहां से बनते हैं, इसलिए हमसे वहां पर गलती नहीं होनी चाहिए, इस बात का ध्यान हमें वहां पर रखना ही रखना है। बात समझ में आई? अगर चीजों को हम लोग यहाँ से थोड़ा सा ठीक ढंग से अगर आपने इन चीजों को भर लिया है तो आइए यहीं पर हम लोग देख लेते हैं कि कहाँ पर कौन सी बड़ी महत्वपूर्ण हमको स्ट्रेट्स देखने को मिल रही हैं, जलसंधियां जो देखने को मिल रही हैं, उनको हम लोग तैयार कर लें। अगर हम लोग यहाँ पर महत्वपूर्ण तरीके से देखें, इस जगह पर अगर आप चीजों को ध्यान से देखिए तो यहाँ पर एक बहुत ही महत्वपूर्ण जलसंधि हमें देखने को मिलती है इस जगह पर, जिसको हम लोग कहते हैं आपका यूकाटान चैनल। और ये जो जलसंधि जिसको हम यहाँ पे गुलाबी कलर से मार्क कर रहे हैं, इस जगह अगर आप ध्यान से देखिए तो ये है आपका यूकाटान चैनल। इस जगह पे आपको क्या स्थिति देखने को मिलेगी, इसको हम लोग कहते हैं यूकाटान चैनल। बात समझ में आ रही है? वहीं पे फ्लोरिडा और क्यूबा के बीच में अगर हम लोग यहां पर देखें तो हमें दूसरी बहुत महत्वपूर्ण जल संधि, जल संधि का मतलब कोई भी आपका एक सकरा ऐसा जलीय भाग होता है जो दो जल वाले हिस्सों को, दो जलीय राशियों को जोड़ रहा हो और दो स्थल खंडों को अलग कर रहा हो। तो यहाँ पर अगर देखिए तो फ्लोरिडा और क्यूबा को ये अलग कर रहा है, मैक्सिको की खाड़ी और आपके अटलांटिक ओशन या सारगैसो सीसेस की कनेक्टिविटी को सुनिश्चित कर रहा है। तो ये बड़ी ही महत्वपूर्ण आपका एक दूसरा है जिसको हम लोग कहते हैं फ्लोरिडा स्टेट।
ठीक है, ये जो स्थिति हमें यहाँ पर देखने को मिल रही है, इसको हम लोग किस जल संधि के नाम से जानते हैं? वो है आपकी फ्लोरिडा जल संधि। इसको क्रॉस करके अगर हम लोग यहाँ मैरीलैंड के पास पहुंचेंगे तो आपको चेसापीक की खाड़ी दिखाई देगी। अगर और हम लोग नॉर्थ की तरफ यहाँ पर पहुंचेंगे तो यहाँ पर हमें फंडी की खाड़ी, नोवा स्कोशिया को क्रॉस करके अगर हम लोग यहाँ पर आगे की ओर पहुंचे तो एक बड़ा ही महत्वपूर्ण जल संधि हमको यहाँ पर देखने को मिलती है, जिसको हम लोग कहते हैं बैले आइल जल संधि। ये जो जल संधि आपको दिखाई दे रही है इसको हम लोग कहते हैं बैले आइल जल संधि। तो इस चीज को ध्यान में रखिएगा कि अगर बैले आइल जल संधि के संदर्भ में सवाल पूछा जाए तो ये आपके सेंट लॉरेंस की खाड़ी को लैब्राडोर सागर से आपको यहाँ पर कनेक्ट कर रही है। अगर इसी जगह पर हम लोग अगर ध्यान से यहाँ पर देखिए तो यहाँ पर ग्रीनलैंड और बैफिन द्वीप के बीच में एक बहुत ही महत्वपूर्ण, जो कि संसार की सबसे चौड़ी जल संधि यहाँ पर देखने को मिल रही है, ये है आपका डेविस जल संधि, डेविस स्ट्रेट। और अगर आप इधर से घूमकर अगर बैफिन आइलैंड और उनगुआ पेनिनसुला के बीच में यहाँ पर ध्यान से देखिए तो यहाँ पर आपको एक स्ट्रेट देखने को मिलेगी जिसको हम लोग कहते हैं हडसन जल संधि। इस जगह पर आपको हडसन की जल संधि देखने को मिल रही होगी, जो आपके लैब्राडोर सागर से हडसन की खाड़ी को कनेक्ट कर रही है और बैफिन द्वीप और उनगुआ पेनिनसुला को यहाँ पर अलग कर रही है। यहीं पर एक और बहुत महत्वपूर्ण एलिस मरे आइलैंड और ग्रीनलैंड के बीच में यहाँ पर एक बहुत ही महत्वपूर्ण जल संधि हमें देखने को मिलती है, जिसको हम लोग कहते हैं नेयर्स स्ट्रेट। आपको ध्यान में रखना है कि नेयर्स स्ट्रेट हमें किस जगह पर मिल रही है, कि अगर नेयर्स स्ट्रेट पे सवाल बने तो हमें वहां पर गलती नहीं करनी है। बात समझ में आ रही है। यहीं पर अगर आप ध्यान से देखिए तो एक बड़ी ही महत्वपूर्ण जलसंधि आपको यहाँ पर देखने को मिलती है, जिसको हम लोग कहते हैं बेरिंग जलसंधि या बेरिंग स्ट्रेट। बात समझ में आ रही है। तो ये बड़ा ही महत्वपूर्ण है, एशिया और इनके बीच में ये अंतर सुनिश्चित कर रहा है, तो आपको बेरिंग जलसंधि देखने को मिलेगी। जब आप वैंकूवर आइलैंड के पास चले आएंगे तो यहाँ पर आपको एक बड़ी ही महत्वपूर्ण जलसंधि देखने को मिल रही है, जिसको हम लोग कहते हैं जॉन डी फ्यूगा। ये है आपकी जॉन डी फ्यूगा जलसंधि। बात समझ में आ रही है। इसको आपको ध्यान में रखना है। ये आपका जो महत्वपूर्ण जलसंधि आपको देखने को मिल रही है, ये है आपकी जॉन डी फ्यूगा स्ट्रेट। अब अगर इन चीजों को आप लोगों के दिमाग में आ रहा होगा कि सर हम लोग इन चीजों को दिमाग में बैठाएं कैसे, अगर इनको बैठाने का सबसे एक अच्छा तरीका होता है कि अगर आप ध्यान से यहाँ पर देखिए और हम लोग कैरेबियन द्वीप से, कैरेबियन सी से अगर हम लोग यहाँ पर शुरू करें तो कैरेबियन सी से आपको अगर मान लीजिए कि आप एक बहुत ही स्वस्थ मछली हैं और अगर आपको इसको कैरेबियन द्वीप समूह को क्रॉस करके जाना है तो आप जब कैरेबियन द्वीप से यहाँ पर आगे की ओर बढ़ेंगे तो आपको पहला जो महत्वपूर्ण यहाँ पे चैनल दिखाई देगा उसको हम लोग कहते हैं यूकाटान चैनल। और यूकाटान चैनल को क्रॉस करके आप मैक्सिको की खाड़ी में पहुंचेंगे। मैक्सिको की खाड़ी में जब आप बाईं तरफ आगे की ओर बढ़ेंगे तो आपको यहाँ पर कैम्पे की खाड़ी, मैक्सिको की खाड़ी, आपको यहाँ पर ही बहुत मूड मिसिसिपी और मिसौरी नदियों का एक डेल्टा आप क्षेत्र आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। और इससे होते हुए आप फ्लोरिडा के दक्षिण से फ्लोरिडा जलसंधि को क्रॉस करके पहुंचेंगे सारगैसो सागर में। यहाँ से जब आप आगे की ओर बढ़ेंगे तो आप आएंगे चेसापीक की खाड़ी में। इससे और आगे की ओर बढ़ेंगे तो आप पहुंचेंगे फंडी की खाड़ी में। फंडी की खाड़ी से आप आएंगे सेंट लॉरेंस की खाड़ी में। सेंट लॉरेंस की खाड़ी से लैब्राडोर सागर में जाने के लिए यहाँ पर आपको बेले आइल जल संधि को क्रॉस करना पड़ेगा और बेले आइल जल संधि को क्रॉस करके आप पहुंचेंगे कहाँ पे, लैब्राडोर सागर में। अब लैब्राडोर सागर से आपके पास दो विकल्प हैं, या तो आप बैफिन द्वीप के दक्षिण में, मतलब बैफिन आइलैंड के दक्षिण से होते हुए हडसन की खाड़ी की ओर जा सकते हैं, और अगर आप इस रास्ते को अपनाते हैं तो यहाँ पर आपको हडसन जल संधि मिलेगी। और अगर आप ग्रीनलैंड और बैफिन आइलैंड के बीच से जाते हैं उधर की ओर, तो आपको यहाँ पर ही बहुत ही महत्वपूर्ण तरीके से डेविस जल संधि को क्रॉस करना पड़ेगा। और डेविस स्ट्रेट को क्रॉस करके जब आप ग्रीनलैंड और बैफिन आइलैंड के बीच से आगे की ओर बढ़ेंगे और नेयर्स जल संधि आपको मिलेगी, जिसकी एक तरफ आपका एलिस मरे द्वीप और दूसरी तरफ आपको ग्रीनलैंड दिखाई दे रहा है। इसको क्रॉस करके आप ब्यूफोर्ट सागर, मैकेंजी बे से होते हुए फिर आप बेरिंग जल संधि को क्रॉस करके बेरिंग सागर में, और वहां पर आप दो छोटे छोटे आइलैंड सेंट लॉरेंस और नूनाविक से घूम के ब्रिस्टल की खाड़ी में, ब्रिस्टल की खाड़ी से एलूसियन द्वीप के दक्षिण से होते हुए आप पहुंचेंगे कोडियाक आइलैंड के पास। कोडियाक आइलैंड से आप दक्षिण से इस तरफ से घूमते हुए आप आ जाएंगे अलेक्जेंडर आर्किपेलागो, क्वीन चार्लोटे और उसके और दक्षिण की तरफ आपको वैंकूवर द्वीप, और वैंकूवर द्वीप के पास, वैंकूवर आइलैंड के पास ही मेनलैंड में और वैंकूवर के बीच में यहाँ पर एक जलसंधि देखने को मिलती है जिसको हम लोग जॉन डी फ्यूगा कहते हैं। और जॉन डी फ्यूगा से आप पूरे ये ब्रिटिश कोलम इधर वाशिंगटन, ओरेगन होते हुए, कैलिफोर्निया होते हुए आप आ जाएंगे कैलिफोर्निया की खाड़ी में, और मैक्सिको की तटरेखा को क्रॉस करके फिर आप इन सेंट्रल अमेरिकी देशों से होते हुए और पनामा कैनाल को क्रॉस करके आप पहुंच जाएंगे फिर से कैरेबियन सागर में। यहाँ पे एक जो दूसरा रास्ता छूटा हुआ था वो आपका ये वाला था, हडसन की खाड़ी से आप पहुंचेंगे हडसन, मतलब हडसन की जल संधि को क्रॉस करके आप पहुंचेंगे हडसन की खाड़ी में। और यहाँ पर आपको बहुत ही महत्वपूर्ण पांच छोटे छोटे द्वीप समूह देखने को मिलते हैं, और इन द्वीप समूहों के उत्तर और दक्षिण के उत्तर से दक्षिण के अनुक्रम पर बड़ा ही महत्वपूर्ण सवाल बनता है। तो आपको यहाँ पे साउथ हैम्पटन, साउथ हैम्पटन के बाद कोट्स, कोट्स के बाद मैंसल, मैंसल के बाद ओटावा, ओटावा के बाद बेल्चर, ये सीक्वेंस जरूर याद रखिएगा क्योंकि लगातार यहाँ से यूपीपीसीएस में, यूपीएससी में सवाल बनते हैं, समीक्षा अधिकारी में भी सवाल पूछे जाने की यहाँ पर पूरी पूरी संभावनाएं आपको यहाँ पर देखने को मिलती हैं। तो अगर हम लोग उत्तरी अमेरिका महाद्वीप की इस बाह्य सीमा को अगर हम लोग ध्यान से देखें तो बड़ी आसानी से हम लोग ये चीज जज कर पाते हैं कि कहाँ पर हमको क्या विशेषताएं आपको देखने को मिलेंगी। आपने ये क्लासिफिकेशन सीख लिया कि कौन, किसको हम लोग कहेंगे आंग्ल अमेरिका, किसको हम लोग कहेंगे मिडिल अमेरिका, किसको कहेंगे लैटिन अमेरिका। तो निश्चित तौर पे अब आप आगे की ओर जो इसकी भू आकृतिक विशेषताएं हैं उन भू आकृतिक विशेषताओं के संदर्भ में भी आपको कोई भी दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ेगा। तो इसकी अगली कड़ी में हम लोग यहाँ पर सीखने की कोशिश करते हैं कि हमें उत्तरी अमेरिका महाद्वीप में किस तरह की भू आकृतिक विशेषताएं आपको यहाँ पर देखने को मिलती हैं। अगर उन पर हमारी चीजों की पकड़ एक बार सुनिश्चित हो जाएगी तो निश्चित तौर पर हमें समझने में बिल्कुल भी दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ेगा। बात क्लियर है? इन सारी चीजों को अगर एक बार आप समराइज कर लीजिए तो कोई भी सवाल, पहली बात चाहे वो खाड़ियों के अनुक्रम से पूछे, आपसे जलसंधियों से पूछे या द्वीपों की स्थिति के आधार पर पूछे, आपसे वहां पर गलती नहीं होगी। निश्चित तौर पे इस बात को आप वहां पर लेकर चलिए। आइए अब अगले सीक्वेंस में यहीं पर हम लोग सीख लेते हैं कि यहाँ की भू आकृतिक विशेषताएं आपको किस तरीके से देखने को मिल रही हैं और भू आकृतिक विशेषताओं के संदर्भ में किस तरीके कौन से पर्वत पठार कहाँ पर मिल रहे हैं, जिसको हम लोग तैयार कर लेंगे तो भी कोई भी दिक्कत हमें यहाँ पर नहीं होगी। चलिए ये साथियों, हम लोगों ने यहाँ पर अभी देखिए, अभी महत्वपूर्ण तरीके से हम लोगों ने यहाँ पर कॉन्सेप्ट बिल्ड किया और उस कॉन्सेप्ट को सीखने के अनुक्रम में हमने क्या चीजें सीखी। हमने सीखा कि क्या है कॉन्सेप्ट एंग्लो अमेरिका का, क्या है कॉन्सेप्ट आपके मिडिल अमेरिका का, क्या है कॉन्सेप्ट सेंट्रल अमेरिका का, और उत्तरी अमेरिका महाद्वीप के संदर्भ में कहाँ पर कौन सा महत्वपूर्ण सागर हमें देखने को मिलेगा, कहाँ पर कौन सी महत्वपूर्ण नदी, कहाँ पर कौन सी महत्वपूर्ण जलसंधि हमें देखने को मिलेगी, द्वीप कौन कौन से ऐसी स्थितियों में है। अगर आपके दिमाग में वो चारों तरफ की आउटर बाउंड्री बन गई है तो जो किसी भी महाद्वीप या किसी भी देश के संदर्भ में सबसे महत्वपूर्ण चीज होती है वहां की भू आकृतिक विशेषताएं। उन भू आकृतिक विशेषताओं के संदर्भ में आइए हम लोग आगे बातचीत कर लेते हैं कि कहाँ पर उत्तरी अमेरिका महाद्वीप के संदर्भ में कैसी भू आकृतिक विशेषताएं हमको यहाँ पर देखने को मिल रही हैं। इन भू आकृतिक विशेषताओं के संदर्भ में अगर बातचीत करें तो आपको मोटे-मोटे तौर पर अगर हम लोग यहाँ पर डिस्कस करें तो बड़ी ही महत्वपूर्ण चीज है जिसकी समझ आपको यहाँ पर होनी चाहिए। अगर वो बैकबोन के तौर पर अगर देखिए तो पूरे उत्तरी अमेरिका महाद्वीप का जो पश्चिमी हिस्सा है ये आपको बहुत ही महत्वपूर्ण पर्वतीय हिस्सा आपको यहाँ पर देखने को मिलता है, जिसको हम लोग पश्चिम में वेस्टर्न कॉर्डिलेरा के नाम से जानते हैं। अब उनमें किस तरीके से कौन से महत्वपूर्ण पर्वत आपको देखने को मिलेंगे और उन पर्वतों के बीच में कौन सा महत्वपूर्ण पठारी क्षेत्र है, उसको अभी हम लोग एक सीक्वेंस में यहाँ पर समझ लेंगे। अगर पूर्व की ओर चले आए तो हडसन खाड़ी, हडसन की खाड़ी के आसपास का ये जो पूरा हिस्सा है ये कैनेडियन शील्ड वाला हिस्सा है। शील्ड क्या होती है उसको अभी हम लोग देख लेते हैं, उसको अभी हम लोग यहाँ पर समझ लेते हैं। बात समझ में आ रही है? और अगर आप यहाँ पर ध्यान से देखिए न्यूयॉर्क या न्यू फाउंडलैंड से दक्षिण की सेंट्रल अलाबामा के बीच में यहाँ पर आपको बहुत ही महत्वपूर्ण संसाधन संपन्न एक ओल्ड माउंटेन दिखाई देता है, जिसको हम लोग अपलेशियन माउंटेन कहते हैं। तो इधर की ओर भी आपको उच्च पर्वत श्रृंखलाएं देखने को मिल रही हैं और इधर आपका अपलेशियन माउंटेन और उत्तर की तरफ अगर हम लोग देखें तो यहाँ पर कनेडियन शील्ड देखने को मिल रही है। तो दो जो महत्वपूर्ण बैकबोन एरियाज आपको दिखाई दे रहे हैं, एक आपका वेस्टर्न कॉर्डिलेरा वाला एरिया है, उसके बीच का एक लो लैंड वाला आपका एरिया है जहां पर आपको ग्रेट प्लेन्स दिखाई दे रहे हैं। और अगर इधर की ओर हमें आ जाए तो एक ओल्ड अपलेशियन माउंटेन सीरीज हमें दिखाई दे रही है। अगर आप पश्चिम से पूर्व की तरफ चलें तो कुछ कुछ ऐसी महत्वपूर्ण चीजें हमें यहाँ पर देखने को मिलती हैं। अब इसमें इंपॉर्टेंट ये है कि हम लोग एक सीक्वेंस में यहाँ पर चीजों को सीख लें कि किस तरीके से कैसी स्थिति हमें भू आकृतिक विशेषताओं के संदर्भ में देखने को मिलेगी, तो हम लोग को लिए बहुत आसानी हो जाएगी तैयार करने में और वहां पर कोई भी दिक्कत का सामना हमें नहीं करना पड़ेगा। तो भू आकृतिक विशेषताओं के संदर्भ में अगर आप ध्यान से देखिए तो जो आपका ये पश्चिमी हिस्सा है, ये पश्चिमी हिस्सा बहुत ही महत्वपूर्ण है, जहां पर हमें बहुत आ, मतलब पर्वत श्रृंखलाएं देखने को मिलेंगी और इन पर्वत श्रृंखलाओं के बीच में कुछ अंतरा पर्वतीय पठार, माने दो पर्वत श्रृंखलाओं के बीच का पठारी क्षेत्र है। अब आपसे कभी-कभी उन पर्वत श्रृंखलाओं के विषय में पूछ लेगा, कभी-कभी उन पठारी क्षेत्रों से संबंधित सवाल पूछ लेगा। तो आइए यहाँ पर हम लोग सबसे पहले देखने की कोशिश करते हैं कि कहाँ पर, अगर हम लोग यहाँ पर नॉर्थ की ओर देखें, इस जगह पर देखें तो आपको एक ही बहुत ही महत्वपूर्ण पर्वत श्रृंखला इस जगह पर दिखाई दे रही है। और इस पर्वत श्रृंखला को यहाँ पर हम लोग किस नाम से जानते हैं, ये है आपकी ब्रुक्स रेंज। बात समझ में आ रही है, ये है आपकी ब्रुक्स रेंज। वहीं पर अगर हम लोग यहाँ पर दक्षिण की तरफ चले आए तो दक्षिण में भी आपको एक बहुत ही इंपॉर्टेंट माउंटेन रेंजेस आपको इस जगह पर दिखाई दे रही हों, जिसको हम लोग यहाँ पर कहते हैं अलास्का रेंजेस। ये जो आपकी स्थिति है, ये जो महत्वपूर्ण पर्वत श्रृंखला है, इसको हम लोग कहते हैं अलास्का रेंज। बात समझ में आ रही है। ब्रुक्स रेंज और अलास्का रेंज अगर आपने मार्क कर लिया है तो ब्रुक्स रेंज और अलास्का रेंज के बीच में, ठीक है, ब्रुक्स रेंज और अलास्का रेंज के बीच में जो बहुत महत्वपूर्ण चीज हमें यहाँ पर देखने को मिल रही है वो है हमारा, ठीक है, यूकॉन और कुसुकुन बेसिन। ये जो एक अंतरा पर्वतीय क्षेत्र, अंतरा पर्वतीय पठार वाला क्षेत्र हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है, इसको हम लोग कहते हैं यूकॉन और कुसुकुन बेसिन। तो ये जो आपकी स्थिति बीच में एक पठारी क्षेत्र आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है, इसको हम लोग किस नाम से जानते हैं, ये है आपका यूकॉन और कुसुकुन बेसिन। और ये जो यूकॉन और कुसुकुन बेसिन है, एक बड़ी ही महत्वपूर्ण नदी है आपकी, जिसके दो हेडवाटर्स आपको लेविस और पेली देखने को मिलते हैं। और ये यूकॉन रिवर द्वारा जो है क्या है, डाइसेक्टेड है, मतलब कि इसका जो अपरदन किया गया है वो यूकॉन नदी के द्वारा किया गया है। तो जो बड़ा ही महत्वपूर्ण पहला जो आपको अंतरा पर्वतीय पठार आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है, वो है आपका यूकॉन और कुसुकुन बेसिन। तो अगर उत्तरी अमेरिका महाद्वीप के इस एरिया को हम लोग यहाँ पर ध्यान से देखें तो हमें एक और ब्रुक्स रेंज दिखाई दे रही है, दूसरी तरफ हमें यहाँ पर अलास्का रेंज, ब्रुक्स रेंज और अलास्का रेंज के मध्य में हमको यूकॉन और कुसुकुन बेसिन यहाँ पर देखने को मिलती है। अगर इसके दक्षिण की तरफ आप चलते चले आइए, दक्षिण की तरफ अगर हम लोग यहाँ पर देखें तो हमें एक माउंटेन रेंज और यहाँ पर महत्वपूर्ण तरीके से मिलती है, जिसको हम लोग कहते हैं कोस्ट रेंज। बात समझ में आ रही है? ये हम, हमें जो ये एकदम सबसे पश्चिम की तरफ एक पर्वत श्रृंखला ये देखने को मिल रही है, इसको हम लोग किस नाम से जानते हैं? इसको हम लोग कहते हैं कोस्ट रेंज। ये आपकी क्या है? कोस्ट रेंज। बात समझ में आई? ब्रिटिश कोलंबिया से दक्षिण से थोड़ा सा अगर आप ध्यान से देखना शुरू करिए तो एक जब आप ब्रिटिश कोलंबिया, वॉशिंगटन, ओरेगन अगर इधर की ओर हम लोग आए नीचे की ओर, तो यहाँ पर आपको एक माउंटेन रेंजेस यहाँ इस जगह पर देखने को मिल रही हैं। इन माउंटेन रेंजेस को हम लोग कहते हैं कैस्केड रेंज। ये आपकी किस नाम से जानी जाती हैं? इनको हम लोग कहते हैं कैस्केड रेंज। बात समझ में आ रही है? और थोड़ा सा दक्षिण की तरफ जब आप बढ़ेंगे तो ये बड़ा ही महत्वपूर्ण एक पर्वत श्रृंखला आपको इस जगह पर कैलिफोर्निया में दिखाई देती है। इसको हम लोग कहते हैं सियरा नेवादा। ये जो पर्वत श्रृंखला आपको यहाँ पर दिखाई दे रही है, इसको हम लोग कहते हैं सियरा नेवादा। अब जब आप मैक्सिको की ओर चले आएंगे तो मैक्सिको में भी आपको इस तरह की एक पर्वत श्रृंखला आपको यहाँ पर दिखाई दे रही है, जिसका ये जो पश्चिमी हिस्सा है इसको हम लोग Sierra Madre Occidental, Sierra Madre Occidental, और ये जो पूर्वी हिस्सा है इस पूर्वी हिस्से को हम लोग सियरा माद्रे ओरिएंटल के नाम से भी जानते हैं। ये जो हिस्सा है इसको हम लोग किस नाम से जानेंगे? Sierra Madre Oriental. बात समझ में आ रही है? तो अगर हम लोग पश्चिमी तट को अगर यहाँ पर ध्यान से पकड़ कर चलें, अगर पश्चिमी तट को अगर आप यहाँ पर ध्यान से चल रहे हैं तो ब्रुक्स रेंज, अलास्का रेंज और ब्रुक्स रेंज और अलास्का रेंज के बीच में आपको बहुत ही महत्वपूर्ण एक अंतरा पर्वतीय पठारी क्षेत्र दिखाई दे रहा है। इस अंतरा पर्वतीय पठारी क्षेत्र को हम लोग कहते हैं आपका यूकॉन और एवं कुसुकुन बेसिन। बात समझ में आई? और ये जो रिवर है इस पे प्रवाहित हो रही है वो है आपकी यूकॉन रिवर। इसी से थोड़ा सा अगर यहाँ पर देखिए तो आपको एक और महत्वपूर्ण पर्वत श्रृंखला दिखाई दे रही होगी। इस महत्वपूर्ण पर्वत श्रृंखला को हम लोग जानते हैं किस नाम से? मैकेंजी पर्वत श्रृंखला के नाम से। और इस जगह पर आपको मैकेंजी माउंटेन दिखाई दे रहे होंगे। ये जो माउंटेन रेंज है इसको हम लोग किसके नाम से जानते हैं? मैकेंजी।
ये जो आपका माउंटेन रेंजेस है, ये है आपका मैकेंजी रेंजेस। अगर इसी के दक्षिण की तरफ अगर आप ध्यान से यहाँ पर देखिए तो बड़ा ही महत्वपूर्ण आपको जो विस्तार आपको इस जगह पर दिखाई दे रहा है वो है आपके रॉकी माउंटेन। बात समझ में आ रही है? तो ये जो एरिया है ये है आपका रॉकी पर्वत। ये जो आपको माउंटेन रेंजेस दिखाई दे रही हैं ये है आपका रॉकी माउंटेन। अब यहाँ पर देखिए महत्वपूर्ण तरीके से समझना है कि इस वेस्टर्न कॉर्डिलेरा में अगर आप ध्यान से देखिए तो सबसे पश्चिम की तरफ Brooks range, Alaska range, coast range, Cascade range, Sierra Nevada और आपका सियरा माद्रे ऑक्सीडेंटल और सियरा माद्रे ओरिएंटल, ये आपको बहुत ही महत्वपूर्ण पर्वत श्रृंखलाएं यहाँ पर देखने को मिल रही हैं। सबसे नॉर्थ की तरफ अगर हमने आपको यहाँ पर बताया था कि सबसे नॉर्थ की तरफ अगर आप देखिए तो आपको यूकॉन और कुसुकुन बेसिन देखने को मिल रही थी। वहीं पर अगर हम लोग यहाँ पर कैस्केड रेंज और रॉकी माउंटेन के बीच में इस जगह पर हम लोग ध्यान से देखिए तो इस जगह पर भी आपको एक बहुत ही महत्वपूर्ण अंतरा पर्वतीय पठारी क्षेत्र हमें देखने को मिलता है। और इस अंतरा पर्वतीय पठार को हम लोग यहाँ पर किसके, कोलंबिया स्नेक पठार के नाम से भी जानते हैं। और ये बहुत ही महत्वपूर्ण कोलंबिया और स्नेक नदियों के द्वारा अपवाहित है। ये जो आपको पठार देखने को मिल रहा है इसको हम लोग कोलंबिया स्नेक पठार के नाम से यहाँ पर जानते हैं। अगर आप ये रॉकी माउंटेन के गिरिपदी क्षेत्रों को देखिए और अगर आप सियरा ने ऊटाह प्रांत में पहुंचिए तो आपको रॉकी माउंटेन के गिरिपदी क्षेत्रों में ऊटाह प्रांत में एक माउंटेन रेंज दिखाई दे रही होगी जिसको हम लोग कहते हैं वासाच रेंज। अब आपके वासाच रेंज और सियरा सियरा नेवादा के बीच में आपको एक और महत्वपूर्ण क्षेत्र यहाँ पर देखने को मिल रहा है। इस सियरा नेवादा और वासाच रेंज के बीच का ये जो पर्वतीय क्षेत्र है, अंतरा पर्वतीय पठारी क्षेत्र है, इस अंतरा पर्वतीय पठारी क्षेत्र को हम लोग इस जगह पर कहते हैं ग्रेट बेसिन। ये क्या कहलाएगा? Great basin. बात समझ में आ रही है? और अगर आप और दक्षिण की ओर चले आइए तो जो आपका सियरा नेवादा और रॉकी माउंटेन के बीच में इस जगह पर एक और महत्वपूर्ण अंतरा पर्वतीय पठारी क्षेत्र आपको दिखाई दे रहा है, इसको हम लोग कहते हैं कोलोराडो पठार। ये क्या कहलाता है? कोलोराडो पठार। बात समझ में आ रही है? और सियरा माद्रे ऑक्सीडेंटल और ओरिएंटल के बीच में अगर ये वाला जो देखिए तो यहाँ पर आपको बहुत ही महत्वपूर्ण स्थिति को अगर हम लोग यहाँ पे ध्यान से देखिए तो ये है आपका मैक्सिको का पठार।
मैक्सिको का पठार। बात समझ में आ रही है? तो अगर हम लोग पश्चिम की तरफ, हम अगर इस चीज को आपको कॉन्सेप्ट बिल्ड करने के अनुक्रम में अगर अलग से भी हम बना दें तो यहाँ पर आपको समझना चाहिए और आपको समझ में ध्यान से देखिए, आपकी ब्रुक्स रेंज और अलास्का रेंज, बात समझ में आ रही है। उसके बाद हम लोगों को यहाँ पर कोस्ट रेंज मिली। जब आप वॉशिंगटन ओरेगन की तरफ इधर पर पढ़ेंगे ब्रिटिश कोलंबिया के साउथ से, तो ये आपकी कोस्ट कैस्केड रेंज, कैलिफोर्निया में सियरा नेवादा, और आगे की ओर बढ़ेंगे तो मैक्सिको में आपको यहाँ पर जो रेंज देखने को मिल रही है उसको हम लोग कहते हैं सियरा माद्रे ऑक्सीडेंटल। बात समझ में आ रही है? ब्रुक्स रेंज, इसको हमने यहाँ पर बी लिख दिया, अलास्का को हमने ए कर दिया, कोस्ट रेंज को हमने C O A S T coast range कर दिया, इसको हम सिर्फ सी लिख रहे हैं कैस्केड रेंज को, ये आपका सियरा नेवादा रेंज हो गई और आपका ये सियरा माद्रे ऑक्सीडेंटल हो गया। बात समझ में आ गई। अब इसके इधर की ओर हम लोगों ने यहाँ पर देखा था तो यहाँ पर हमको मिल रही थी मैकेंजी रेंज, और मैकेंजी रेंज के अगर इधर देखिए तो आपको एक बहुत ही महत्वपूर्ण पर्वत श्रृंखला यहाँ पर देखने को मिल रही है, जिसको हम लोग रॉकी माउंटेन के नाम से भी जानते हैं। बात समझ में आ रही है? अगर यहाँ पर ध्यान से देखिए तो ये है आपका रॉकी माउंटेन, ठीक। अब अगर इस ड्रॉ से आप समझने की कोशिश करेंगे तो बहुत आसानी से आपको जो अंतरा पर्वतीय पठारी क्षेत्र हैं वो आपको बहुत ही अच्छे ढंग से यहाँ पर समझ में आ जाएंगे। अगर इन चीजों को हम लोग ध्यान से देखें तो ये जो ब्रुक्स रेंज और अलास्का रेंज के बीच में आपको एक यहाँ पर अंतरा पर्वतीय पठारी क्षेत्र आपको देखने को मिल रहा है, ये है आपका यूकॉन और कुसुकुन बेसिन। बात समझ में आ रही है? कैस्केड रेंज और आपके कैस्केड रेंज और इस जगह पर अगर आप ध्यान से देखिए तो ये आपका दूसरा बहुत ही महत्वपूर्ण पठारी क्षेत्र है, अंतरा पर्वतीय पठारी क्षेत्र है, जिसको हम लोग कहते हैं कोलंबिया स्नेक प्लेटू। ठीक है, ये आपके किस नाम से जाना जाएगा? कोलंबिया स्नेक पठार के नाम से हम लोग इसे जानेंगे। सियरा नेवादा और वासाच रेंज के बीच में अगर चले आइए तो सियरा नेवादा और वासाच रेंज के बीच में आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है ग्रेट बेसिन। बात समझ में आ रही है? और अगर आप सियरा नेवादा और रॉकी माउंटेन के बीच में यहाँ पर ध्यान से देखिए तो ये जो स्थिति आपको यहाँ पर देखने को मिल रही है इसको हम लोग कहते हैं कोलोराडो का पठार। ये कौन सा इंपॉर्टेंट है जिसको हम लोग यहाँ पे किस नाम से जान रहे हैं? कोलोराडो का पठार। मैक्सिको में अगर चले आएंगे तो मैक्सिको में अगर आप ध्यान से देखिए तो सियरा माद्रे ऑक्सीडेंटल और सियरा माद्रे ओरिएंटल के बीच में यहाँ पर एक बहुत ही महत्वपूर्ण तरीके से आपको एक पठारी क्षेत्र देखने को मिलता है। इस पठारी क्षेत्र को हम लोग कहते हैं मैक्सिको का प्लेटू। अब आपसे सवाल चाहे जिस तरीके से पूछा जाए कि किन पर्वतों के बीच में कौन सा पठारी क्षेत्र महत्वपूर्ण तरीके से हमें देखने को मिल रहा है, वो आप बहुत आसानी से बता ले जाएंगे। या अगर आपसे इनका उत्तर दक्षिण अनुक्रम पूछा जाए तो मुझे नहीं लगता है कि अब आप लोगों को किसी भी तरह की असुविधा का सामना यहाँ पर करना पड़ेगा। बात समझ में आ रही है? तो वेस्टर्न कॉर्डिलेरा में जो समझने वाली चीजें हैं वो आपका ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। और खासकर अगर आप ध्यान से देखिए, ठीक, ये जो यूकॉन कुसुकुन बेसिन है ये यूकॉन रिवर द्वारा अपवाहित है। कोलंबिया स्नेक प्लेटू जो है कोलंबिया स्नेक नदियों द्वारा अपवाहित है, ठीक है। ग्रेट बेसिन के दक्षिण में अगर आप चले आइए तो यहाँ पर आपको कोलोराडो रिवर मिलती है जो अपने, ठीक है, अपनी कैनियंस के लिए दुनिया में विश्व प्रसिद्ध है। तो इस सीक्वेंस में अगर हम लोग ध्यान से देखें तो यहाँ पर हमें चीजें आपको तैयार रूप से देखने को मिलेंगी। यहीं पर अगर आप कुछ पीक्स को देख लीजिए जिनसे सवाल आपके महत्वपूर्ण तरीके से बनते हैं। अलास्का रेंज में आपको यहाँ पर एक माउंटेन पीक देखने को मिलेगी जिसको हम लोग माउंट मैकिनले या माउंट देनाली कहते हैं। बात समझ में आ रही है? अब ये जो माउंट मैकिनले है, ये जो माउंट मैकिनले है, ये माउंट मैकिनले पूरे नॉर्थ अमेरिका की सबसे सर्वोच्च चोटी है। कोस्ट रेंज में अगर हम लोग यूकॉन टेरिटरी में चले आए, अगर हम लोग कनाडा की यूकॉन टेरिटरी में चले आए और वहां पर हम लोग ध्यान से देखें तो यहाँ पर माउंट लोगान आपको एक मिलता है और ये जो माउंट लोगान है ये दूसरी सर्वोच्च चोटी है जो आपको यहाँ पर देखने को मिलती है। इस जगह पर अगर आप ध्यान से देख करना शुरू करिए तो कुछ ज्वालामुखी पर्वत हैं जो बड़े महत्वपूर्ण हैं। इस जगह पर अगर ध्यान से देखिए तो आपको सबसे नॉर्थ की तरफ माउंट रेनियर मिलेगा, फिर आपको माउंट हुड मिलेगा और माउंट साइस्ता आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। ये बड़ा ही महत्वपूर्ण है, माउंट रेनियर, हुड और साहिस्ता, जो ये तीनों आपके क्या हैं, ये तीनों आपके बड़े ही महत्वपूर्ण ज्वालामुखी पर्वत हैं। तो उन सीक्वेंस में अगर हम लोग यहाँ पर ध्यान से देखिए तो माउंट रेनियर, ठीक है, माउंट रेनियर, उसके बाद माउंट हुड, ठीक, माउंट साहिस्ता आपको इस जगह पर देखने को मिलेंगे। और ये साहिस्ता, हुड और रेनियर ये तीनों ही बड़े ही महत्वपूर्ण आपके ज्वालामुखी पर्वत हैं। तो इस बात को आपको यहाँ पर ध्यान में रखना है। वहीं आप सिएरा नेवादा में अगर चले आइए तो इस जगह पर सिएरा नेवादा में आपको एक माउंटेन पीक देखने को मिलती है। इस माउंटेन पीक का नाम है माउंट विटनी। और जो माउंट विटनी, अगर हम अलास्का वाला रीजन हटा दें तो ये जो माउंट विटनी है ये आपके यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका की सबसे सर्वोच्च चोटी है। बात समझ में आ रही है? तो माउंट विटनी, ठीक है, तो माउंट विटनी को आपको यहाँ पर ध्यान में रखना है सिएरा नेवादा में। तो अगर आप वेस्टर्न कॉर्डिलेरा को अगर यहाँ पर आप ठीक ढंग से देखिए तो वेस्टर्न कॉर्डिलेरा में अगर इतनी चीजों को आपने समझ लिया है तो आपको निश्चित तौर पर कहीं पर भी कोई असुविधा आपको नहीं आने वाली है। मैं हंड्रेड परसेंट इस बात का आप लोगों को क्या, क्या, क्या कर सकता हूँ, विश्वास दिला सकता हूँ कि चीजों को अगर आपने ठीक ढंग से समझ लिया है तो कोई भी दिक्कत आपको यहाँ पर नहीं होगी। बात क्लियर हो गई।
अब यहाँ पर ध्यान से जो समझने वाली बात है उसको समझिए। वेस्टर्न कॉर्डिलेरा आपका क्लियर हो गया, तो आइए हम लोग ईस्ट की तरफ देख लेते हैं कि हमें कौन सी बहुत ही महत्वपूर्ण चीजें यहाँ पर देखने को मिलेंगी। वेस्टर्न कॉर्डिलेरा के क्लियर होने के बाद अगर आप चीजों को यहाँ पर ध्यान से देखिए तो जो हडसन की खाड़ी के बगल से लेकर ये जो पूरा क्षेत्र आपको दिखाई दे रहा है, ये जो पूरा हिस्सा है, ठीक है, ये वाला हिस्सा, ठीक है, ये जो पूरा हिस्सा आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है, इस पूरे हिस्से को ये जो पूरा हिस्सा आपको दिखाई दे रहा है, इसको हम लोग कहते हैं कैनेडियन शील्ड। बात समझ में आ रही है? अब अगर कोई भी कोई आपसे ये बात पूछे कि शील्ड क्या शब्द है, तो देखिए शील्ड के लिए अगर एक लाइन में हम आपको समझाने की कोशिश करें तो क्रस्ट का, पृथ्वी की क्रस्ट का वह मतलब पुराना टुकड़ा या वो पृथ्वी की क्रस्ट का टुकड़ा जो अत्यंत पुराना हो और भूवैज्ञानिक स्तर के लेवल पर आपका ये स्थिर हो। अगर बात की जाए तो oldest part of earth crust that is geologically, ठीक है, that is geologically stable. अगर कोई भी, अगर आप ध्यान से इन चीजों को ध्यान से देखिए तो यहाँ पर जो आपको हडसन की खाड़ी के पश्चिम पश्चिम से लेकर दक्षिण का और ये वाला जो पूरा हिस्सा आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है, इस हिस्से को हम लोग कैनेडियन शील्ड कहते हैं। और जो ये शील्ड शब्द आता है, ये शील्ड शब्द का इस्तेमाल हम लोग करते हैं ऐसी ऐसे जगह के लिए जो कि पृथ्वी की क्रस्ट का बहुत ही एंशियंट या पुराना हिस्सा हो और भूवैज्ञानिक स्तर पर अगर वो स्थिर है तो उसको हम लोग कहते हैं कैनेडियन शील्ड। अब देखिए यहाँ पर हडसन की खाड़ी के दक्षिण की तरफ का ओंटारियो और मैनिटोबा प्रांत वह में अगर आप देखिए तो ये जो पूरा हिस्सा है ये आपका कैनेडियन शील्ड कहलाता है। अब ये जो कैनेडियन शील्ड है इस पर आपकी मिट्टी की बहुत ही पतली लेयर पाई जाती है, बहुत ही थिन लेयर ऑफ सॉइल आपको यहाँ पर देखने को मिलती है, जिसकी वजह से इन इस क्षेत्र में आपको आर्थिक मतलब आर्थिक गतिविधियों में कृषि कार्य बहुत बहुमूल्य रूप से देखने को नहीं मिलते हैं। लेकिन ये जो क्षेत्र है, ये जो क्षेत्र है बड़ा ही इंपॉर्टेंट है, जहां से आपको कोनीफेरस फॉरेस्ट यानी कि कोणधारी वनों की वजह से लकड़ियों की उपलब्धता आपको देखने को मिल जा रही है। फर ट्रेड आपको बहुत महत्वपूर्ण तरीके से यहाँ पर देखने को मिलता है। साथ ही साथ यहाँ पर बहुत से आपको ऐसे क्षेत्र हैं जहाँ पे आपको मेटेलिक रॉ मटेरियल देखने को मिलता है, ऐसी कच्ची धातुएं मिल रही हैं मतलब ऐसे कच्चे अयस्क की, अयस्कों की प्राप्ति हो रही है जिनमें धातु की संपुष्टता पाई जाती है। तो ये जो आपका बहुत ही महत्वपूर्ण है, चूंकि आपको यहाँ पे चट्टानी सतह है, मिट्टी की बहुत पतली लेयर देखने को मिलती है, इसलिए कृषि कार्य तो यहाँ पर बड़ी महत्वपूर्ण नहीं है, लेकिन आपको खासकर जैसे टिम्बर इंडस्ट्री, लंबरिंग और आपका जो फर ट्रेड है वो बड़ा ही इंपॉर्टेंट आपको देखने को मिलता है। टिम्बर और फर ट्रेड इस जगह पर बहुत ही महत्वपूर्ण है। और रिसोर्सेज के संदर्भ में अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे आपको मेटेलिक रॉ मटेरियल देखने को मिलेंगे, लकड़ी से बने हुए उत्पाद, कागज उद्योग, लुगदी उद्योग, ये सब बहुत महत्वपूर्ण इस क्षेत्र में आपको देखने को यहाँ पर चीजें मिलती हैं। तो इस संदर्भ में आपको यहाँ पर जरूर ध्यान में रखना है कि कहाँ पर कैसी स्थिति देखने को मिल रही है। अगर इसी जगह पर इसके और अगर आप ध्यान से देखिए तो यहाँ पर एक बड़ा ही महत्वपूर्ण एरिया है और ये जो आपको कैनेडियन शील्ड है इसका विस्तार आपको ग्रेट लेक्स एरिया में भी देखने को मिलता है, ठीक है, सुपीरियर अपलैंड्स के नाम से भी हम लोग इनको जानते हैं। और यहीं पर अगर आप न्यूयॉर्क में देखिए तो एक माउंटेन है एडिनरॉन्डॉक, ठीक है, एडिनरॉन्डॉक, और ये जो एडिनरॉन्डॉक है ये बड़ा ही महत्वपूर्ण है क्योंकि वो इसी कैनेडियन शील्ड का ही पार्ट आपका आपको इस जगह पर देखने को मिलेगा। बात समझ में आ रही है। उसके बाद अगर आप इस जगह से देखिए जो इस पूरी जो महत्वपूर्ण चीजें हैं जो कि संसाधन संपन्न और खासकर कोयले के संदर्भ में अगर आप देखिए तो यहाँ पर आपको, ठीक है, इस हिस्से से लेकर सेंट्रल अलाबामा तक आपको अपलेशियन माउंटेन्स, ये जो अपलेशियन पर्वत आपको यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं और ये आपके बहुत ही पुराने माउंटेन हैं। और ये जो अपलेशियन पर्वत है ये अपने कोयला उत्पादन के लिए, कोयले की प्राप्ति के लिए बड़ा ही महत्वपूर्ण है। अब देखिए ये जो आपका ग्रेट लेक्स वाला इलाका है यहाँ पर आपको लौह अयस्क की प्राप्ति हो जा रही है। अपलेशियन माउंटेन वाले इलाके में यहाँ पर आपको बहुत ही महत्वपूर्ण तरीके से कोयले की उपलब्धता मिल जा रही है। और जो आपका मिसिसिपी और मिसौरी नदियों का ये जो जाल आपको देखने को मिल रहा है उसकी, इसके द्वारा लगभग 25 स्टेट्स में ये नदी आपकी प्रवाहित हो रही है। तो आपका गल्फ ऑफ मैक्सिको से इसकी कनेक्टिविटी हो गई इन नदियों के जाल की वजह से, और यहाँ पे सेंट लॉरेंस रिवर की मदद से हमारी सेंट लॉरेंस की खाड़ी से कनेक्टिविटी हो गई। तो हमें सेंट लॉरेंस की खाड़ी में आके दुनिया के किसी के भी हिस्से में जाना हो या गल्फ ऑफ मैक्सिको से हमें दुनिया के किसी भी हिस्से में जाना हो तो बहुत ही सुनिश्चित अनुक्रम हमको यहाँ पर देखने को मिलता है। तो ये यहाँ पर जो आपको अपलेशियन माउंटेन्स देखने को मिल रहे हैं ये बड़े ही इंपॉर्टेंट है। अब इस अपलेशियन माउंटेन को अगर हम थोड़ा सा विस्तारित कर दें तो यहाँ पर एक बड़ा ही सुनिश्चित अनुक्रम आपको देखने को मिलेगा। अगर ये आपका अपलेशियन माउंटेन है तो इसके पश्चिम की तरफ अगर आप ध्यान से देखिए तो यहाँ पर आपको कम्बरलैंड प्लेटू दिखाई देंगे, ठीक है। इस जगह पर आपका है कम्बरलैंड प्लेटू, ठीक है। कम्बरलैंड से नॉर्थ की तरफ जब आप बढ़ेंगे यहाँ पर तो आपको माउंट अलेगनी, ठीक है, अगर यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखिए तो ये है आपका अलेघनी। बात समझ में आ रही है। अलेघनी से थोड़ा सा और नॉर्थ की तरफ बढ़ेंगे तो कैटस्किल, यहां पर आप देखेंगे तो आपका ये है कैटस्किल। बात समझ में आई। तो ये बड़ा ही महत्वपूर्ण है जिसको आपको यहाँ पर ध्यान में रखना है। और यहाँ की जो अगर आप नॉर्थ कैरोलिना में अगर ध्यान से देखिए, ये जो आपका अपलेशियन माउंटेन्स है, अगर हम लोग यहाँ पे नॉर्थ कैरोलिना में देखें तो अपलेशियन की जो सर्वोच्च चोटी आपको यहाँ पर दिखाई दे रही है माउंट मिचेल, ठीक है, ये आपको नॉर्थ कैरोलिना में इस जगह पर देखने को मिलेगी जिसकी सर्वोच्च चोटी का नाम है माउंट मिचेल, ठीक। तो यहाँ पे कम्बरलैंड प्लेटू, अलेगनी, कैटस्किल, उसके बाद आपका अपलेशियन माउंटेन रेंजेस आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। और उसके बाद की कंडीशन में अगर हम लोग यहाँ पर देखें तो आपको ब्लू रिज, यहाँ पे आपको ब्लू रिज, ठीक है, और उसके पूर्व की तरफ अगर आप चलते चले जाइए तो ये जो वाला जो हिस्सा दिखाई देता है इसको हम लोग कहते हैं पिडमॉन्ट, ठीक है। तो ये बड़ा ही महत्वपूर्ण है जिस जिस कैटेगरी में आपको चीजों को यहाँ पर ध्यान में रखना है। तो अगर आप इस अपलेशियन माउंटेन को अगर आप ध्यान से देख रहे हो तो अपलेशियन माउंटेन के पश्चिम की तरफ अगर आप देखिए तो कम्बरलैंड प्लेटू वाला रीजन है, अलेगनी, कैटस्किल और मायन तक अगर जब आप पहुंचेंगे तो वहां पे आपको व्हाइट माउंटेन, वर्मोंट में आपको ग्रीन माउंटेन, ये आपको इस जगह पर पूरा इस क्षेत्र पर ये विस्तारित देखने को मिलेगा। उसके बाद अपलेशियन रेंजेस, फिर वैली और रिज वाला हिस्सा आपको दिखाई देगा जिसमें बहुत ही महत्वपूर्ण है आपका ब्लू रिज। और ब्लू रिज के बाद ये जो हिस्सा हमें यहाँ पर दिखाई दे रहा है वो आपका कहलाता है पिडमॉन्ट वाला क्षेत्र, गिरिपदीय क्षेत्र। बात समझ में आ रही है। तो अगर मोटे मोटे तौर पर भू आकृतिक विशेषताओं के संदर्भ में अगर हम लोग यहाँ पर ध्यान से देखें तो हमने इन चीजों को समराइज करिए तो आपका पश्चिम में आपको वेस्टर्न कॉर्डिलेरा, इधर आपका लॉरेंस कैनेडियन शील्ड, और आपका ये वाला जो क्षेत्र आपको बहुत ही महत्वपूर्ण है ये आपका अपलेशियन माउंटेन वाला क्षेत्र हो गया। और ये जो पूरा आपको ये बीच वाला क्षेत्र विस्तारित दिखाई दे रहा है, जो संपूर्ण बीच वाला क्षेत्र आपका है, इसको हम लोग ग्रेट प्लेन्स के नाम से भी जानते हैं। ये जो क्षेत्र है आपका ये कहलाता है ग्रेट प्लेन। बात समझ में आ रही है। तो आन, ये पूरी उत्तरी अमेरिका महाद्वीप के संदर्भ में ये बड़ा ही महत्वपूर्ण आपको भू आकृतिक विशेषताओं के संदर्भ में हमने आपको यहाँ पर चीजें सुनिश्चित की। उम्मीद है कि आपकी बहुत सी चीजों पर आपका जो कॉन्सेप्ट है वो क्लियर हुआ होगा। अगर कहीं भी कोई भी असुविधा रहती है तो आप कमेंट सेक्शन में प्रश्न डालकर पूछ भी सकते हैं। बाकी अगर आपको ये सेशन पसंद आया है तो आप इस सेशन पर और इस इस पूरे सेशन से संबंधित जो आपकी महत्वपूर्ण राय है वो कमेंट सेक्शन में जाकर जरूर लिखिए। ऐसे ही प्रभावी और कॉन्सेप्ट क्लियर करने वाले लेक्चर की अगली श्रृंखला हम आपके बीच में लेकर जरूर आएंगे। तब तक के लिए आप सभी को बहुत ढेर सारी शुभकामनाएं, बहुत ढेर सारा प्यार। पूरे मन, पूरे मनोयोग से अब इस परीक्षा की तैयारी में लग जाइए। आपकी सफलता सुनिश्चित हो, यही मेरा आशीर्वाद है। नमस्कार।